नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का सत्या एक्सेलेंट यूट्यूब चैनल पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज के अंतर्गत, जिसका लोकेशन तमिलनाडु रखा गया है। यदि बात करें नोटिफिकेशन की डेट की, तो आप यहाँ पर डेट ऑफ पब्लिकेशन ऑफ एडवर्टाइजमेंट का डेट यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि 2 सितंबर को जारी किया गया है। और फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है वो आपको देखने को मिल जाता है 23 सितंबर 2023। और इसमें कौन से छात्र अप्लाई कर पाएंगे और कितने उम्र होने चाहिए उनके, इसके बारे में जानकारी आपको नीचे यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो जो छात्र 10वीं पास हैं, 12वीं पास हैं या जो छात्र आईटीआई धारक हैं, वही लोग केवल फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और ध्यान रखिएगा, ये जो वैकेंसी निकल के आ रही है डिफेंस के अंतर्गत निकल के आ रही है, तो जो छात्र इसके एलिजिबल है वही लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम पोस्ट की बात करेंगे तो पहला जो पोस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकेंड के अंतर्गत, जिसमें आपको पेमेंट 25,000 से देना स्टार्ट किया जाएगा और 81,000 तक आपको लेवल 4 के अंतर्गत पेमेंट दिया जाएगा। यही यदि बात करें पोस्ट की, तो इसमें टोटल आपको 4 पोस्ट खाली देखने को मिल जाते हैं, जिसमें जनरल के लिए 2 सीट खाली है, ओबीसी के लिए 1 सीट खाली है, एससी के लिए 1 सीट खाली है, एसटी के लिए सीट खाली नहीं है, ईडब्ल्यूएस के लिए सीट खाली नहीं है। और एज की बात किया जाए तो 18 से 27 वर्ष के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। दूसरे यहाँ पर पोस्ट की बात किया जाए तो लोअर डिवीजन क्लर्क का आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है। और इसमें साथियों ध्यान रखिएगा, लेवल 2 के अंतर्गत आपको 19,900 रुपये से यहाँ पर स्टार्ट किया जाएगा पेमेंट। और इसमें टोटल यदि सीट की बात किया जाए तो 7 सीट है, जनरल के लिए 3 है, ओबीसी के लिए 2 है और एससी के लिए 1 है, एसटी के लिए खाली नहीं है, ईडब्ल्यूएस के लिए 1 है। टोटल यदि यहाँ पर बात करें उम्र की और यहाँ पर सीट की, तो 7 सीट है, जिसमें 18 से 27 वर्ष के जो छात्र है वही लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन साथियों यहाँ पर आपको जो देखने को मिलेगा, यहाँ पर स्टेनोग्राफर का जो पहला पोस्ट है इसमें आपका टाइपिंग भी मांगा जाएगा, जो कि मैं आपको नीचे बता दूंगा, जिसमें 80 जो वर्ड है वो आपको पर मिनट यहाँ पर लिखना पड़ेगा, वो आप ध्यान रखिएगा। और इसमें 12वीं पास छात्र भी अप्लाई कर पाएंगे। उसी तरह आप यहाँ पर लोअर डिवीजन जो क्लर्क देख रहे हैं, इसमें भी आपसे टाइपिंग मांगा गया है, जो कि इसमें आपको 35 वर्ड प्रति मिनट आपको इसमें लिखना होगा, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद साथियों आप नीचे आएंगे तो एक और आपको यहाँ पर पोस्ट देखने को मिल जाता है, जो कि सिविलियन मोटर चालक का, ध्यान से देखिएगा, सिविलियन मोटर चालक का, जिसमें आपको जो पेमेंट दिया जाएगा लेवल 2 के अंतर्गत 19,900 से स्टार्ट किया जाएगा और 63,200 तक यहाँ पर पेमेंट दिया जाएगा। इसमें 5 टोटल सीटें, बाकी आप कैटेगरी वाइज यहाँ पर देख लीजिएगा। 18 से 27 वर्ष के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक और भी पोस्ट देखने को मिल जाता है, पोस्ट का नाम है सुखानी, ठीक है। अब इसमें ध्यान रखिएगा, इसमें भी आपको पेमेंट 19,900 से स्टार्ट किया जाएगा और 63,000 तक दिया जाएगा और 18 से 25 वर्ष के छात्र इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और उम्र जो इसमें 18 से 25 रखी गई है और इसमें जो आपका योग्यता रखा गया है बारहवीं पास होना चाहिए, ठीक है। बारहवीं पास आपका होना चाहिए या आपने ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर रखा है किसी भी विश्वविद्यालय से जहां से मान्यता प्राप्त है, तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे इस पोस्ट पर। इसके बाद यहाँ पर अगला आता है फायरमैन का। तो फायरमैन का साथियों ध्यान रखिएगा, इसमें जो अप्लाई कर पाएंगे जो छात्र ये फायरमैन से पहले ट्रेनिंग कर चुके हैं, डिपार्टमेंटल है, वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं और जो छात्र नए हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कम से कम जो आपका होना चाहिए छः महीने का कोर्स पूरा होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। इसमें सबसे ज़रूरी चीज़ ये मांगी गई है। या आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं और आपने पहले से एक ट्रेनिंग ले रखा है फायरमैन में किसी भी संस्था से, चाहे आप प्राइवेट से या गवर्नमेंट से, तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि फॉर्म भरते समय ये जो है इसका इसमें सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, इसको ध्यान रखिएगा। अठारह से सत्ताईस वर्ष इसमें उम्र मांगा गया है, सोलह यहाँ पर आपको सीट देखने को मिल रही है। वही यदि बात करें यहाँ पर एफ नंबर पे, तो यहाँ पर आपको कुक के पद पर देखने को मिल जाता है। कुक के पद पर साथियों आपको ज़्यादातर सीट नहीं देखने को मिल जाती है, यहाँ पर केवल तीन ही सीटें और वो भी केवल जनरल के लिए, और अठारह से पच्चीस वर्ष के जो छात्र हैं वही लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। वहीं आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो जी नंबर पे एक और आपको देखने को मिल जाता है टेक्नीशियन अटेंडेंट, जो कि प्रिंटिंग मैकेनिक ऑपरेटर का, ठीक है। इसमें आपको लेवल टू के अंतर्गत अठारह हज़ार से स्टार्ट किया जाएगा पेमेंट और छप्पन हज़ार तक पेमेंट देने की बात कही गई है। टोटल एक सीट है वो भी केवल जनरल के लिए, बाकी सबके लिए यहाँ पर सीटें खाली है और अठारह से पच्चीस वर्ष इसमें उम्र मांगा गया है। ये यहाँ पर मल्टीटास्किंग स्टाफ की बात करें ऑफिस एंड ट्रेनिंग की, तो इसमें अठारह हज़ार से स्टार्ट इसमें भी किया जा रहा है और छप्पन हज़ार तक पेमेंट दिया जाएगा लेवल वन के अंतर्गत। टोटल इसमें सात सीटें आपको देखने को मिल जाती है। अठारह से पच्चीस वर्ष के छात्र इसमें फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अब साथियों यहाँ पर बात करते हैं कुछ यहाँ पर आ, हर एक पोस्ट के क्वालिफिकेशन के बारे में, जो कि मैंने आपको कुछ तो बता दिया, लेकिन कुछ यहाँ पर जो छूटा है यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। देखिए स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकेंड के पद पर आप अप्लाई करते हैं तो बारहवीं पास आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए और साथ में यहाँ पर आपको 80 वर्ड, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा 10 मिनट में आपको 80 वर्ड लिखना पड़ेगा और ये हिंदी में, और यदि आप इंग्लिश में लिखते हैं तो 50 50 मिनट में आपको यहाँ पर पचास मिनट आपको समय दिया जाएगा और यहाँ पर कंप्यूटर के माध्यम से ये सभी होगा। और यहाँ पर यदि हिंदी करते हैं तो यहाँ पर आपको पैंसठ, मतलब कि 80 वर्ड जो है आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है। ड्यूरेशन आपका इसमें इतना ही दिखाया जा रहा है, तो इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि बहुत सारे छात्र यहीं पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि वो यहाँ पर किस पे अप्लाई करें उस पर क्या लिखा गया है। तो 80 शब्द प्रति मिनट टाइपिंग स्पीड इसमें रखा गया है बस, और बारहवीं पास इसमें जो होना चाहिए बारहवीं पास आपका होना चाहिए। इसके बाद दूसरे नंबर पे भी आप देखिए लोअर डिवीजन जो क्लर्क है, लोअर डिवीजन जो क्लर्क है साथियों इसमें आपका कितना है पैंतीस होगा। ये देखिए तीस वर्ड इसमें रखा गया है, आप पैंतीस मान लीजिए, यहाँ पर तीस वर्ड है और स्पीड, और यहाँ पर इंग्लिश में यहाँ पर जो रखा गया, हिंदी में रखा गया है वो आपका तीस रखा गया, इंग्लिश में पैंतीस वर्ड रखा गया है, इसको ध्यान रखिएगा। इसके बाद सिविल और यहाँ पर देखिएगा मोटर ड्राइवर में ऑर्डिनरी ग्रेड में, तो इसमें भी आपका जो रखा गया इसमें कोई भी टाइपिंग नहीं रखा गया, केवल एक्सपीरियंस की मांग की गई है, जो कि दो साल का इसमें आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसी बात यहाँ पर देखिए सुखानी में आप देखेंगे तो इसमें बारहवीं पास रखा गया है, लेकिन इसमें कोई भी एक्सपीरियंस की बात नहीं की गई, नहीं साथियों यहाँ पर की गई है, ठीक है। गुड सेलिंग यहाँ पर knowledge and two year experience आपका रखा गया है, ये ध्यान रखिएगा। तो आप सभी पोस्टों में जो यहाँ पर क्वालिफिकेशन रखा गया उसमें आप सभी लोग ध्यान से देख लीजिएगा। बाकी जो ये फायरमैन है इसमें आपका हाइट भी मांगा गया है, तो एक पैंसठ आपका हाइट होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। और दो सेंटीमीटर, दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर आपका फुलाकर होना चाहिए छाती, जो कि चेस्ट के बारे में यहाँ पर इन्होंने जानकारी दे रखी है कि इक्यासी ऐसे होने चाहिए और यहाँ पर आपका पचासी फुलाकर होना चाहिए। और यह हाइट पे इन्होंने यहाँ पर अलग से जानकारी दे रखी है, चेस्ट की यहाँ पर अलग से जानकारी दे रखी है। वेट आपका पचास तक होना चाहिए, मिनिमम पचास ही रखा गया, इससे ज़्यादा नहीं रखा गया। बाकी इसमें अदर कोई भी जानकारी नहीं रखी गई, कुक के लिए अलग है, तो कुक के लिए यहाँ पर सीधा इन्होंने कह दिया है कि बारहवीं पास आपका होना चाहिए, बारहवीं पास से आपका कम नहीं होनी चाहिए योग्यता। और का और यदि आपके पास कोई भी आईटीआई का सर्टिफिकेट है, जैसे कि यहाँ पर देखिए इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट रखा गया है, तो इसके साथ आपका कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। मतलब कि आईटीआई वाले भर सकते हैं, लेकिन एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यदि आप आईटीआई के छात्र नहीं है तो बारहवीं पे कर दीजिए, फिर भी आपको यहाँ पर एक्सपीरियंस देना ही पड़ेगा। मतलब कि बिना एक्सपीरियंस का आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। एज की बात करें तो जो कि मैंने आपको बता दिया उसमें आप जोड़ लीजिएगा, जो भी छात्र एससीएसटी के अंतर्गत आते हैं उनको पाँच वर्ष की छूट है और ओबीसी छात्रों के लिए यहाँ पर तीन साल की छूट देखने को मिल जाती है। बाकी जो अदर कैटेगरी है, जो अदर गवर्नमेंट के अंतर्गत छूट आपको देखने को मिल जाती है, वो सभी चीज़ें इसमें आपको शामिल देखने को मिल जाएगी। ये जो फॉर्म है साथियों, फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है तेईस सितंबर दो हज़ार तेईस से, उससे पहले आप फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा, नहीं तो फॉर्म भरने की जो इसका जो समय सीमा है वो समाप्त हो जाएगा। यही यदि बात करें चयन प्रक्रिया की, तो इसमें जो आपका चयन प्रक्रिया होने वाला है, सबसे पहले लिखित परीक्षा होगा, उसके बाद आपका कौशल परीक्षण होगा, उसके बाद आपका इसका सिलेक्शन हो जाएगा। इसके बाद आप नीचे आ जाएंगे तो ये जो फॉर्म है कैसे भरा जाएगा इसके बारे में इन्होंने पूरी जानकारी दे रखी है। तो यहाँ पर आपको जो देखने को मिल जाता है, एक यहाँ पर लोकेशन देखिए, ये जो फॉर्म है आपका ऑफलाइन भरा जाएगा, ऑनलाइन के माध्यम से नहीं भरा जाएगा। और ये लोकेशन आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है और सबसे टॉप पर भी आपको ऊपर देखने को मिल जाता है। ये जो फॉर्म है आपको ऑफलाइन भरना पड़ेगा। और नोटिफिकेशन आप कैसे डाउनलोड कर पाएंगे तो देखिए ये रहा आपका नोटिफिकेशन में फॉर्म, और इसको मैं भेज दूंगा Telegram पे, तो Telegram आप ज्वाइन कर लीजिएगा और वहां से आप इसको भर के आसानी से आप पोस्ट कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा समय बहुत ही कम है, आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है यदि आपके पास योग्यता है। देखिए इसमें जो आपका रखा गया है दसवीं पास भी रखा गया है और बारहवीं भी है, आपका आईटीआई भी है, लेकिन यहाँ पर डिप्लोमा की बात नहीं की गई थी। कोई भी यहाँ पर आप, मैंने आपको जो भी यहाँ पर क्वालिफिकेशन बताया पोस्ट के अनुसार, कोई भी इसमें आपकी डिप्लोमा की बात नहीं की गई थी, ग्रेजुएशन की बात की गई थी। तो ग्रेजुएशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपके पास टाइपिंग राइटिंग होगा तो आप यहाँ पर जरूर देखिएगा आपका कितना यहाँ पर है, कितने मिनट में आप टाइपिंग कर सकते हैं, आप ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पर दर्शाना पड़ेगा। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी, तो इस वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।